गुड मॉर्निंग एवरिवान, आज की एक्सेसाइज है टू भी, पेज नमबर 18, सेकंड कोश्चन, डू दीस इन योर नोट बुक, यह आपको अपनी मैच सी कॉपी में कम्पलीट करना है, ए पार्ट, 475 प्लस 342, इन दो नमबर्स को आपको एड करना है, 475 प्लस 342, पहले आप फर्स नमबर लिखेंगे, प्लस आप यह सेकंड नमबर लिखेंगे, यह कह है, 1 प्लस, 10 प्लस प्लस और यह 100 प्लस, पहले आप वन्स प्लस वाली डिजिट को एड करेंगे, 5 प्लस 2, 5 में आपने 2 एड किया तो आपको क्या मिलेगा, 7, 5 प्लस 2 इस 7, इसके बाद 7 प दिखेंगे और यह जो 1 है यह carry forward होगा ठीक है यहाँ पर आ जाएगा जो इसके next वाला column है यहाँ पर यह 1 यहाँ पर carry चला जाएगा अब आप इनको add करेंगे 1 plus 4 5 5 plus 3 8 answer will be 837 second का c part 382 plus 573 पहले मैंने first number लिखा plus second number इनको आप add करेंगे 2 plus 3 2 plus 3 की value क्या है 5 8 plus 7 8 में आप 7 add करेंगे तो आपको क्या मिलेगा 15 इसमें कितनी digits है 2 digits तो जो यह first digit है वो आप नीचे लिखेंगे second digit carry forward होगा तो यह next वाले कॉलम में यह चला जाएगा यह 1 है यहाँ उपर आएगा इसके next जो कॉलम है वहाँ पर यह उपर 1 चला जाएगा अब आप क्या करेंगे 1 को 3 में add करेंगे 1 प्लस 3 4 4 प्लस 5 9 अंसर विल बी 955 सेकंड का D पार्ट देखिए D पार्ट सेकंड का 664 प्लस 151 सबसे पहले आपने first number लिखा उसके नीचे आप second number लिखेंगे इनको add करना है यह प्लस का sign यूस होगा अब आप once place की digits को add कीजी आपको यहाँ से add करना start करना है पहले आप इन numbers को add नहीं करेंगे 4 प्लस 1 5 6 प्लस 5 6 प्लस 5 का value क्या होता है 11 11 का जो यह once place की digit है वो आप नीचे लिखेंगे और जो second digit है वो next column में उपर carry forward होगा carry को हमने circle से show की है 1 प्लस 6 7 7 प्लस 1 8 answer will be 815 second question का ही यह क्या है F part 468 plus 317 पहले मैंने यह first number लिखा plus उसके बार मैंने नीचे second number लिखा इनको आप कैसे add करेंगे 8 plus 7 8 plus 7 का value क्या होता है 8 में आपने 7 add किया तो आपको 15 मिलेगा 15 का जो first digit है once place की जो digit है वो आप नीचे लिखेंगे 10 place की digit को आप next column में इसके next वाले column में उपर carry forward होगा तो 1 को जब आप उपर लिखेंगे तो उस circle बनाएंगे ठीक है 1 plus 6 7 7 में 1 add किया तो क्या आएगा 8 4 plus 3 4 में 3 add करेंगे तो क्या मिलेगा आपको 7 answer will be 785 मैंने आपको second question का A part करवाया है C, D and F part मैंने आपको ये करवाया है बाकी parts आप homework में करेंगे second का exercise 2B, second question का B part, E part, G, H and I part ये आपको copy में खुद से solve करना है ये आप math सी copy में करेंगे ठीक है first question आपको book में करना है बट second question आपको math सी copy में करना है कोई doubt हो जो आप next class में पूर सकते हैं कि आपको ऐसे solve करना है